बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, how are you? Hope so all of you are fine. बेटा जी आज हम लोग Grade Seven की सोशल स्टडीज़ पढ़ेंगे, जिसमें हमारा चैप्टर नंबर थर्टीन है ट्रेड। हमारी बेटा Revision स्टार्ट हो गई है तो हम दोबारा से इसको रिवाइज़ करेंगे। Trade is buying and selling of goods and services, यानी चीज़ों का ख़रीदना या बेचना तिजारत कहलाता है। नेक्स्ट हमने तिजारत की टाइप्स इसमें पढ़ी थी। नेशनल ट्रेड होती है और international trade. Export and import के बारे में पढ़ा था। एक्सपोर्ट वो थिंग्स होती हैं जो अपने मुल्क से हम लोग दूसरे ममालिक को भेजकर ज़र मुबादला कमाते हैं उसके अगेंस्ट, और इम्पोर्ट वो थिंग्स होती हैं जो कि हम दूसरे ममालिक से मंगवाते हैं और उसके अगेंस्ट ज़र मुबादला पे करना पड़ता है हम लोगों को। नेक्स्ट हम लोगों ने पाकिस्तान के मेजर एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट्स के बारे में पढ़ा था। नेक्स्ट इसमें बैलेंस ऑफ पेमेंट के बारे में पढ़ा था कि अगर आपकी इंपोर्ट ज़्यादा हो जाती हैं और एक्सपोर्ट कम होती हैं तो इस सूरत में आपके मुल्क को नुकसान होगा। अगर आपकी एक्सपोर्ट ज़्यादा हो जाती हैं और इंपोर्ट्स कम होती हैं तो इस सूरत में ये सिचुएशन जो होती है वो किसी भी कंट्री के लिए फेवरेबल होती है। इस सूरत में सूरत में आपके कंट्री को फ़ायदा होगा। लेकिन अगर आपकी एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट्स दोनों एक दूसरे के इक्वल हो जाती हैं तो इस सूरत में ना तो आपकी कंट्री को कोई फ़ायदा होगा और ना ही कोई नुकसान होगा, तो आपके जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है वो बैलेंस रहेंगे इसमें। नेक्स्ट हमने इंपोर्ट्स की एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस डिस्कस किए थे इसमें। फिर हमने एक्सपोर्ट्स के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस डिस्कस किए थे इसमें। नेक्स्ट हमने वो सारे फैक्टर्स डिस्कस किए थे इसमें जो कि अफेक्ट करते हैं हमारी ट्रेड को। नेक्स्ट बेटा जी आपको मैं दोबारा से एक दफ़ा रिपीट कर दूँ ये चीज़ कि आपको जो चीज़ें भी इसमें हाईलाइट की हुई नज़र आ रही हैं वो आपके एमसीक्यूज़, आपकी ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपने इसको अच्छे तरीके से रीड आउट करना है। नेक्स्ट बेटा जी आपके वर्ड मीनिंग्स हैं जो आपने ऑलरेडी अपनी नोटबुक्स पर नोट डाउन किए हुए हैं, तो इसको आपने अच्छे तरीके से दोबारा लर्न करना है। हैंडीक्राफ्ट, हाथ से बनी हुई चीज़ें, गुड्स, अशिया, सरप्लस, बाकी बचने वाला, स्ट्राइक, तसादुम होना, स्पेंडिंग, खर्च करना, एक्सपोर्ट्स, बरामदात, इंपोर्ट्स, दरामदात, डेफिसिट, कमी, पैसे की किल्लत, डेप्ट, कर्ज, रिजर्व्स, आइंदा के लिए बचा हुआ। नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन आंसर्स हैं। डिफरेंस आपने बताना है, what is the difference between international trade and local trade. Local trade और इंटरनेशनल ट्रेड के दरमियान क्या फ़र्क होता है। लोकल ट्रेड है जी buying and selling within a country is called local trade. International trade buying and selling with other country is called international trade. Next question number two है, How can importing too much be a problem for a country? If a country's imports are more than its exports, then balance of payment is in deficit. This means that they had to pay more than the earning. यानी जब आपकी इंपोर्ट्स आपकी एक्सपोर्ट से ज़्यादा हो जाएंगी तो बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है वो खसारे में जाएगा, उसको नुकसान होगा, क्योंकि इसका मतलब ये है कि आप उतना अर्न नहीं कर रहे जितना आपको पे करना पड़ रहा है। Describe the various states of the balance of payment in your own word. Balance of payment की हमने जो थ्री टाइप्स पीछे पढ़ी थी रीडिंग में, वो आपने अपने वर्ड्स में यहाँ पर डिस्क्राइब करनी है। Import and exports are equal. जब इम्पोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स जो हैं वो आपकी इक्वल हो जाती हैं। If the import and export of our country are equal then we can say that country has paid for its imports through its exports. Second है इसमें point, imports are more than exports. If imports and are more than exports then the nation has pay more than it has earn. जब आपकी इंपोर्ट्स ज़्यादा हो जाती हैं एक्सपोर्ट से तो इसका मतलब है कि आप लोग पे ज़्यादा कर रहे हो और कमा कम रहे हो। थर्ड कंडीशन है जी, exports are more than imports. If the exports are greater than imports then the nation has earn more foreign exchange. अगर आपकी एक्सपोर्ट्स ज़्यादा होती हैं और इंपोर्ट्स कम होती हैं तो इस सूरत में जो नेशन है वो ज़्यादा अर्निंग कर रही होती है। बेटा जी यही था हमारा आज का टॉपिक, इसको आपने अच्छे तरीके से रिवाइज़ करना है। अपना ख्याल रखिएगा। Stay home, save lives. Thank you. See you next class. अल्लाह हाफिज़।